नमस्कार दोस्तों, All India News में आपका स्वागत है। दोस्तों, एलन मस्क के मंगल ग्रह जाने के सपने को लगा बड़ा झटका। जी हां, स्पेसएक्स के स्टारशिप रॉकेट लॉन्च के दौरान हुआ विस्फोट। आपको बताते चलें, अमेरिका के जाने माने उद्योगपति और स्पेस एक्स कंपनी के मालिक एलन मस्क के मंगल ग्रह पर जाने का सपने को लगा है बड़ा झटका। स्पेसएक्स का स्टारशिप रॉकेट बुधवार के टेक्सास के तट पर टेस्ट लॉन्च के दौरान विस्फोट हो गया। कंपनी को आशा थी कि यह शक्तिशाली रॉकेट भविष्य में उसे मंगल ग्रह तक पहुंचाएगा। वहीं इस विस्फोट के बाद भी स्पेसएक्स ने इसे शानदार टेस्ट बताया है और स्टारशिप की पूरी टीम को बधाई दी है। बता दें कि टेस्ला कार बनाने वाली कंपनी के मालिक एलन मस्क ने इस उड़ान के चंद मिनट बाद ही ट्वीट करते हुए लिखा था, मंगल ग्रह हम आ रहे हैं। हालांकि उन्होंने बाद में कहा कि रॉकेट बहुत तेजी से लैंड कर रहा था, जिसके वजह से इसमें विस्फोट हो गया। एलन ने रॉकेट के सफल हिस्से को याद रखते हुए कहा कि स्टारशिप रॉकेट ने टेक ऑफ किया और उड़ान के दौरान अपनी स्थिति बदला, साथ ही लैंडिंग के लिए यह ठीक-ठाक प्रक्षेपण में आ गया था। एलन मस्क ने ट्वीट करते हुए कहा, हमने वह सभी आंकड़े हासिल कर लिए जिसकी हमें आवश्यक थी। स्पेसएक्स टीम को बधाई। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बुधवार को रॉकेट ने सही समय पर उड़ान भरी और सीधे ऊपर की ओर गया था। इस दौरान रॉकेट का एक और इंजन शुरू हो गया। बताया जा रहा है कि करीब 4 मिनट और 45 सेकंड की उड़ान के बाद रॉकेट का तीसरा इंजन शुरू हो गया था और रॉकेट शानदार तरीके से अपनी अपेक्षित स्थिति की ओर बढ़ रहा था। बताया जा रहा है कि इंजन के लैंडिंग से कुछ समय पहले ही फिर से शुरू किया गया था ताकि रॉकेट की गति को धीमा किया जा सके। हालांकि ऐसा नहीं हो पाया और रॉकेट आग के शोलों में बदल गया। लैंडिंग के बाद रॉकेट धरती पर टकरा गया। बता दें कि एलन मस्क प्रकाश की गति के चलने वाला रॉकेट बनाना चाहते हैं ताकि उसे आसानी से मंगल ग्रह तक भेजा जा सके। इस रॉकेट लॉन्च से पहले ही कई बार ऐसे परीक्षणों को टाला जा चुका है। तो देखना होगा एलन मस्क का अगला मिशन क्या होता है। तो दोस्तों, और भी लेटेस्ट खबरों के लिए देखते रहिए All India News.